Hello, hi everyone, good morning. मेरा नाम है हेमंत और मैं आज यहाँ पे स्टार्ट करने जा रहा हूँ चैप्टर इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। चैप्टर कौन सा है? इलेक्ट्रोस्टैटिक्स। इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, और इसमें हमारे पास आएगा electric charge and fields, electric potential and capacitance, यानी कि जो आपके एनसीईआरटी के चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू है, उन दोनों से रिलेटेड जो हमारे पास IMPORTANT CONCEPT हैं। क्या है हमारे पास IMPORTANT CONCEPT? जैसे मैं बात करूं electric field due to dipole और डायपोल्स के बीच का इंटरेक्शन, और यहां पे बात करें कंडक्टर की बात करें, कंडक्टर और दो कंडक्टर्स को जोड़ने पर उनके चार्ज की जो शेयरिंग होती है, और फील्ड जो है, इलेक्ट्रिक फील्ड जो है इंपॉर्टेंट सिस्टम्स की वजह से, और हमारे पास कैपेसिटर की एनर्जी, डायइलेक्ट्रिक, डायइलेक्ट्रिक निकाल देंगे तो क्या होगा, तो वो सारे जो भी IMPORTANT CONCEPTS इस दोनों चैप्टर से आते हैं, उन चैप्टर्स के IMPORTANT QUESTIONS को हम करने वाले हैं। IMPORTANT QUESTIONS को यहाँ पर हम डिस्कस करने वाले हैं, IMPORTANT QUESTIONS। और मैं इस बात का आपको भरोसा दिलाता हूं कि ये जो सीरीज होने वाली है, इस सीरीज में से बहुत सारे सवाल जो हैं, बहुत सारे सवाल बिल्कुल सिमिलर एग्जाम में आने वाले हैं, ठीक है। क्योंकि मैं इतना इतने कॉन्फिडेंस से कैसे कह पा रहा हूं, because previous years के क्वेश्चंस मैंने बहुत सारे जो हैं, हजारों जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस मैं डिस्कस करा चुका हूं इस चैनल पर भी, और इससे पहले भी ऑफलाइन क्लासेस में मैं वो डिस्कस करवा चुका हूं। तो ट्रेंड दिख जाता है jee main में कि किस तरह के सवाल पूछे जा रहे हैं और किस तरह से सवाल आ सकते हैं, ठीक है। तो इसमें कोई दौरा ही नहीं है कि ये जो सीरीज है ये बहुत बढ़िया तरीके से चलने वाली है, चलने वाली है मेरे एंड से। बस आपको अपने एंड से भी अच्छी तरीके से इसको चलवाना है। लाइक की फॉर्म में जो है आप अपना प्यार दिखा सकते हैं, आपको अच्छे लगे क्वेश्चंस तो आप लाइक और शेयर जो है जरूर करिए वीडियो को। तो स्टार्ट कर रहे हैं सबसे पहला सवाल। सबसे पहला सवाल है कुछ ऐसा कि three capacitors each of capacity, each of capacity four microfarad are to be connected in such a way that effective capacitance is six microfarad. This can be done by. तो ये एक आसान तरीके का सवाल है जो कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर से रिलेटेड है। अब हमसे कहा गया है कि हमारे पास कैपेसिटर हैं फोर माइक्रोफैरेड के, फोर माइक्रोफैरेड के कैपेसिटर हैं तीन। अब इनसे हमें टोटल बनाना है क्या? टोटल हमें बनाना है सिक्स माइक्रोफैरेड। तो ये साफ साफ चमक रहा होगा यदि मैं फोर माइक्रोफैरेड और फोर माइक्रोफैरेड को सीरीज में लगा देता हूं तो इनका इक्विवेलेंट कितना हो जाता है? टू माइक्रोफैरेड हो जाएगा इनका इक्विवेलेंट। और इनके पैरेलल में यदि मैं एक और फोर माइक्रोफैरेड का कैपेसिटर जोड़ देता हूं तो ये जो टोटल कैपेसिटेंस होने वाला है, ये टोटल कैपेसिटेंस जो है ये 4 और 4 मिलके हो जाएंगे 2 और 2 और 4 मिलके हो जाएंगे 6, 6 माइक्रोफैराड के बराबर आपको आंसर मिलने वाला है। तो आप एक बार ऑप्शंस में जरूर देखिए कि दो सीरीज में हमने लगाए हैं रेजिस्ट कैपेसिटर और एक पैरेलल में उनके कैपेसिटर हमने लगा दिया है, तो इक्विवेलेंट इससे हमें 6 माइक्रोफैराड के बराबर मिल जाएगा। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी है connecting 2 in series and 1 in parallel, 2 in series 1 in parallel, ये हमारा करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, तो यहाँ पे एक अनाउंसमेंट है आपके लिए कि Unacademy Prodigy की तरफ से एक टेस्ट जो है होने जा रहा है और टेस्ट जो है वो 23 जनवरी को होने वाला है 10 ए एम ऑनवर्ड्स। इस टेस्ट से फायदा क्या है कि आप इस टेस्ट में अच्छा स्कोर करके 20 लाख तक का कॉलेज ग्रांट जीत सकते हैं। कॉलेज ग्रांट जो है आपको मिलेगा 20 लाख तक का। ये जो एग्जाम होने वाला है ये सेवन्थ, एट्थ, नाइन्थ, टेंथ और इलेवेंथ और ट्वेल्थ के इंजीनियरिंग और मेडिकल के जो एस्पिरेंट्स हैं उनके लिए होने वाला है। टेस्ट जो है ऑल इंडिया लेवल पे होगा और जो है आपको इसमें ढेर सारे एक्साइटिंग स्कॉलरशिप और रिवॉर्ड्स भी मिलने वाले हैं। आपको करना क्या है, आपको एनरोल करना है इस टेस्ट में Unacademy Prodigy में और कोड इस्तेमाल करना है NKC sir live. NKC sir live code का आपको इस्तेमाल यहाँ पे करना है। अब यहाँ पे रिवॉर्ड्स के बारे में सुन लीजिए। रैंक 1 को मैकबुक एयर, रैंक 2 और 3 को आईफोन, रैंक 4 और 5 को एप्पल का आईपैड, रैंक 6 टू 40 के लिए अमेजॉन का इको डॉट जो है और रैंक 41 से 100 के लिए अमेजॉन के गिफ्ट कार्ड जो है यहाँ पे मिलेंगे। और स्कॉलरशिप की बात करें, टॉप 10 बच्चों को 100% स्कॉलरशिप, 11 टू 25 जिनका रैंक आएगा उनको 75% और अप टू 500 रैंक जिन बच्चों का आएगा उनको भी स्कॉलरशिप मिलने वाला है। उसके बाद all India mock test series जो है jee main 2022 के लिए होने जा रही है। इसमें physics, केमिस्ट्री, मैथ के जो है पेपर्स होने वाले हैं और इस 16 जनवरी से स्टार्ट होगा और हर संडे 2 से लेकर 5 बजे तक ये टेस्ट होने वाला है। इस टेस्ट के जो इंपॉर्टेंट फीचर्स हैं वो आप देखिए कि एक तो ऑल इंडिया लेवल पर जो है टेस्ट होने वाला है और जितने भी क्वेश्चंस यहाँ पे आपको टेस्ट में मिलेंगे वो टॉप एजुकेटर्स ने जो है वो बनाए हैं और वीडियो सॉल्यूशन जो है हर एक क्वेश्चन का पेपर के बाद आपको मिलेगा। डिटेल टेस्ट रिपोर्ट आपको मिलने वाली है, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जो भी सवाल करेंगे उस सवाल में कितने सवाल आपके गलत हुए और कौन-कौन से पार्ट में आपको प्रॉब्लम है, ये आपको रिपोर्ट जो है पूरी डिटेल आपको मिलने वाली है और उसका, अ, सॉल्यूशन कि आप क्या कर सकते हैं उसको इंप्रूव करने के लिए वो भी आपको बताया जाएगा। और जो 200 लर्नर्स होंगे उनको स्कॉलरशिप भी मिलेगा 100% तक। आपको यहाँ पे बस एनरोल करना है, nkc sir live जो है कोड का इस्तेमाल करना है Unacademy की वेबसाइट पे।
उसके बाद यहाँ पे कुछ बैचेस की इंफॉर्मेशन है कि बैचेस जो हैं स्टार्ट होने जा रहे हैं। ये ट्वेल्थ जनवरी से स्टार्ट हो गया है और ये ट्वेल्थ जनवरी से स्टार्ट हो गए हैं दोनों बैचेस। अब इन बैचेस की बात करूं तो ये बैच जो है ये अर्ली बिगिनर्स के लिए है और क्लास इलेवेंथ के बच्चे जो jee main और एडवांस 2023 को जो है टारगेट कर रहे हैं। और ये आरंभ बैच है for class eleventh JEE main and advanced जो 2023 के लिए टारगेट कर रहे हैं बच्चे। ये हमारे पास लास्ट मिनट का रिवीजन बैच है जो jee main 2022 को टारगेट करने वाले बच्चे उनके लिए है, और एक क्रैश कोर्स बैच है जो jee main 2022 के लिए जो है टारगेट कर रहे हैं बच्चे उनके लिए। इन सारे बैचेस में जो है टॉप एजुकेटर्स आपको मिलेंगे और जो है बैकलॉग का कवरेज भी यहाँ पे आपको मिलने वाला है। सबसे लास्ट में है कि पेपर डिस्कशन सीरीज जो है स्टार्ट होने जा रही है unacademy प्लेटफॉर्म पे। ऑफ जो टेस्ट हम डिस्कस करेंगे वो फरवरी jee main 2021 अटेम्प्ट का होने वाला है। अब ये थर्टींथ जनवरी से स्टार्ट हो रहा है और आपको जो है 2022 का जो प्रिपरेशन है वो आप जो है बहुत उसमें चार चांद लगा सकते हैं यदि आप इसमें एनरोल करेंगे तो। फटाफट से जाके एनरोल कर लीजिए। कोड यदि आपसे कोई पूछे तो nkc sir live जो है कोड आपको इस्तेमाल करना है। इसके बाद आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल में दिया है a capacitor of capacity 0.1 microfarad, capacity कितना है 0.1 microfarad, is connected in series to a resistor of 10 mega ohm. Mega सब जानते हैं, मेगा का मतलब होता है 10 raised to the power 6, 10 raised to the power 6 is charged to a certain potential and then made to discharge through resistor. The time in which the potential will fall to half of its original value is given by. तो यहां देखिए बेटा कि हमारे पास एक कैपेसिटर था जिसको हमने फुल चार्ज कर दिया। मैं मान लेता हूं कि चार्ज इस पर Q naught के बराबर आ चुका है, Q naught के बराबर इस पर चार्ज आ चुका है इस कैपेसिटर पर, और इस कैपेसिटर का कैपेसिटेंस C के बराबर मान लेता हूं। इसके साथ में इस सीरीज में रेजिस्टर लगाकर इस सर्किट को क्लोज कर दिया जाता है, सर्किट को क्लोज कर दिया जाता है तो होगा क्या कि धीरे धीरे इसके ऊपर जो चार्ज है वो डिक्रीज होने लगेगा और वो चार्ज डिक्रीज होने लगेगा और जो एनर्जी है इस कैपेसिटर के ऊपर वो डिसिपेट होने लगेगी हीट की फॉर्म में। तो हमें बताना है कि कितने समय के बाद जो पोटेंशियल है इस कैपेसिटर के across, potential across the capacitor, time in which the potential will fall to half of its original value, इसकी ओरिजिनल वैल्यू के आधा हो जाता है। तो मैं पोटेंशियल के बारे में तो मुझे फॉर्मूला याद नहीं है, लेकिन मैं चार्ज का फॉर्मूला जानता हूं कि यदि चार्ज इसके ऊपर किसी भी समय q के बराबर है तो वो इस तरीके से वेरी करता है, q is equal to Q naught e raise to the power minus T by R C. ये हमने आर सी सर्किट वाली सीरीज में हमने सीखा है कि जब हम एक कैपेसिटर को डिस्चार्ज कराते हैं साथ में रेजिस्टर लगा के, तो चार्ज कुछ इस तरीके से वेरी करता है। यदि चार्ज को मैं कैपेसिटेंस से डिवाइड कर देता हूं तो मुझे पोटेंशियल डिफरेंस मिल जाएगा इस कैपेसिटर के अक्रॉस। तो यहाँ पे सी से डिवाइड यहाँ से कर दीजिए, सी से डिवाइड यहाँ से कर दीजिए, तो आपको मिल जाता है कि पोटेंशियल किसी भी समय is equal to original potential e raise to the power minus T by R C, T by R C.
अब किसी भी समय पर मैं मान लेता हूं कि ये पोटेंशियल आधा हो जाता है, तो मैं मान लेता हूं कि at t is equals to T naught जो पोटेंशियल है वो किसके बराबर हो जाता है, इनिशियल पोटेंशियल का आधा। तो ये दोनों वैल्यू जो है इस इक्वेशन को सेटिस्फाई करनी चाहिए। तो हमें यहां से मिल जाता है V naught by two is equals to V naught e raise to the power minus t by R C. V naught से वी नॉट चला गया और ये वन बाई टू है, इसको लिख सकता हूं मैं two raise to the power minus one लिख सकता हूँ, two raise to the power minus one लिख सकता हूँ। इन दोनों को यदि आप रेसिप्रोकेट कर देंगे, इन दोनों को रेसिप्रोकेट कर देंगे तो आपको मिल जाएगा two is equals to e raise to the power t by R C. दोनों तरफ एल एन ले लीजिए तो आपको मिल जाएगा t by R C is equals to L N two, और यहां से आपको मिल जाएगा t is equals to R C L N two, R C L N two. ये हमारा आंसर हमें मिल जाता है। यहाँ पे आर की वैल्यू पुट करिए, यहाँ पे सी की वैल्यू पुट करिए, यहाँ पे एल एन टू की वैल्यू पुट करिए, आपको आंसर जो है फटाफट मिल जाएगा। Answer will be B answer जो है हमारा आ जाता है। आर और सी की वैल्यू आ जाती है मल्टीप्लाई करने पर वन के बराबर, और L N two zero point six nine three हमारा आंसर हमें मिल जाएगा, R C L N two. Next question यहाँ पर डिस्कस करने जा रहे हैं। सवाल में आपको दिया है कि calculate the ratio of capacitance of two capacitor filled with dielectrics of same dimensions but of different values k and k by 4 arranged in two ways as shown in the figure first and figure number second. तो फिगर फर्स्ट हमारे पास है जहां पे डाइलेक्ट्रिक ऐसे और ऐसे लगा हुआ है, और सेकंड फिगर में जो डाइलेक्ट्रिक है वो ऐसे और ऐसे लगा हुआ है। आप देख पा रहे हैं वीडियो कैसे और कैसे और ऐसे और ऐसे मैं बात कर रहा हूं। तो हमें इनके इक्विवेलेंट कैपेसिटेंस का रेशियो बताना है कितना होगा। तो आसान है, आप यहां देख सकते हैं क्लियरली कि मैं मान लेता हूं कि ये जो है डिस्टेंस d के बराबर है, ये डिस्टेंस d के बराबर है, ये डिस्टेंस d के बराबर है, ये डिस्टेंस d के बराबर है। तो पहले वाला जो कैपेसिटर है इसको मैं दो भागों में डिवाइड कर सकता हूं। दो भागों में डिवाइड कर सकता हूं कैसे, कि एक तो कैपेसिटर लगा है ऐसे और दूसरा साथ में कैपेसिटर लगा हुआ है कुछ ऐसे। दूसरा कैपेसिटर जो है वो ऐसे लगा हुआ है लाइक दिस। ये जो है आपके पास डिस्टेंस d के बराबर है, प्लेट्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो टू डी के बराबर है, सॉरी। और ये एरिया मैं मान लेता हूं ए के बराबर है, तो ये एरिया हो गया आपके पास ए बाई टू, ये एरिया हो गया आपके पास ए बाई टू। या आप इनको ए ए भी मान सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। इस एरिया को ए, इस वाले पार्ट के एरिया को ए मान सकते हैं, इस वाले पार्ट के एरिया को ए मान सकते हैं। तो इसका एरिया ए है, इसका एरिया भी जो है ए के बराबर है। यहाँ का के वैल्यू के के बराबर है, यहाँ का के वैल्यू के बाय फोर के बराबर है। तो हमें सारी वैल्यूज यहाँ से पता चल चुकी हैं, दोनों कैपेसिटर पैरेलल में लगे हुए हैं, तो इनका कैपेसिटेंस जो है इक्विवेलेंट आप निकाल सकते हैं। K एरिया इसका कितना है, ए के बराबर है epsilon naught divided by D, D कितना है इसका, डी, ये वाला डिस्टेंस डी टू डी के बराबर है, प्लस में इसका के वैल्यू है K by four into area A epsilon naught divided by two D, divided by two D, ठीक है। इसको यदि आप सॉल्व करते हैं तो आपको मिलता है one plus one by four, five by four, five by eight, five by eight K A epsilon naught divided by D. ये हमें मिलता है सी इक्विवेलेंट की वैल्यू पहले वाले केस में, पहले वाले केस में। अब दूसरे वाले केस की यदि बात की जाए, दूसरे वाले केस की यदि बात की जाए तो यहाँ पे दो कैपेसिटर हैं जो सीरीज में लगे हुए हैं। तो यहाँ पे दो कैपेसिटर सीरीज में लगे हुए हैं। पहला कैपेसिटर है कुछ ऐसे जिसके प्लेट्स के बीच का सेपरेशन है डी के बराबर, डी के बराबर, और दूसरा कैपेसिटर लगा है कुछ ऐसे जिनमें प्लेट्स का सेपरेशन कितना है, डी के बराबर है। एरिया इसका टू ए के बराबर है, एरिया इसका भी टू ए के बराबर है, एरिया इसका टू ए के बराबर है, इसका के वैल्यू के के बराबर है, इसका के वैल्यू के बाय फोर के बराबर है। तो मैं इनका इक्विवेलेंट लिख सकता हूं, C equivalent is equal to इसका capacitance K A epsilon naught divided by D into K by four into area two A epsilon naught divided by D divided by C one plus C two. यहाँ जाएगा आपके पास K into two A epsilon naught divided by D plus K by four into two A epsilon naught divided by D. ये हमें यहां से रिजल्ट मिल जाता है। तो भैया यहां पे सॉल्व करिए इसे, तो दो और दो चार मिलके चार को खत्म कर देते हैं, आपको मिलता है यहाँ पे K A epsilon naught by D और यहां मिलता है K A epsilon naught by D, और नीचे आपको मिलता है यहां से दो बार चला गया two plus one by two ढाई फाइव बाई टू, यहां पे मिलता है आपको five by two K A epsilon naught divided by D. तो K A epsilon naught by D से K A epsilon naught by D cancel out हो जाता है और आपको यहाँ पे मिल जाता है two by five K A epsilon naught divided by D. तो ये भैया इस पिछले वाले केस में फाइव बाई एट मिला था आपको, यहाँ टू बाई फाइव मिला था, तो आप यहाँ पे five by eight divided by two by five कर सकते हैं, तो आपको मिल जाएगा यहाँ पे ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटीन। तो यही हमारा आंसर हमारे पास होने वाला है। तो आप देख सकते हैं क्लियरली कि हमने कितनी आसान तरीके से जो है ये सॉल्व कर लिया। ट्वेंटी फाइव बाई सिक्सटीन हमारा आंसर आ गया। डायग्राम देखते ही समझ में आ रहा था कि कौन पैरेलल में है कौन सीरीज में है, आंसर फटाफट आ जाता है। काफी इंपॉर्टेंट सवाल होते हैं ऐसे सवाल जो है खूब सारे जो है, खूब सारे तो नहीं मतलब एक या दो जो है आपको मिलने वाले हैं, बिकॉज काफी टाइम से मैं देख रहा हूँ कि jee main में जो पेपर है वो का, काफी जो है डाइवर्स जो है पेपर आपको मिलता है। ऐसे ऐसी जगह से सवाल आते हैं जहां से आप सोच भी नहीं सकते, मतलब जो चीज़ें हम इग्नोर भी कर देते हैं वहां से भी सवाल जो है पूछ लिए जाते हैं, और हर जगह से सवाल पूछे जा रहे हैं, हर जगह से, हर टॉपिक हर चैप्टर से सवाल पूछे जा रहे हैं। तो इस तरह के कॉम्बिनेशन ऑफ कैपेसिटर में ये वाले सवाल जो हैं काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं, और जो पिछला गया है वो भी इंपॉर्टेंट है, आरसी सर्किट वाला।
इसके बाद आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। A charge Q is uniformly distributed, is uniformly distributed over the surface of two conducting concentric sphere of radius capital R and small r. यहाँ पे कैपिटल R ज्यादा बड़ा है स्मॉल r से। The potential at the common center of these sphere is equal to, तो आपसे इन स्फीयर के कॉमन सेंटर पर पोटेंशियल पूछा गया है। एक जो स्टेटमेंट इस क्वेश्चन में से मिसिंग है वो मैं यहाँ पे लिख देता हूं। यहाँ पे आपको दिया हुआ है given that, given that charge density, charge density of spheres, of spheres is same, charge density of spheres is same, यानी कि जब चार्ज कैपिटल Q को डिस्ट्रीब्यूट कर रहे हैं तो चार्ज का डिस्ट्रीब्यूशन ऐसे किया गया है जैसे उनके चार्ज का डेंसिटी जो है इनर और आउटर स्फीयर पे वो दोनों एकदम बराबर हो, दोनों एकदम बराबर हो। तो यहाँ पे बेटा मैं स्टार्ट कर रहा हूं इस सवाल को सॉल्व करना कि हमारे पास एक छोटा स्फीयर है, हमारे पास एक बड़ा स्फीयर है, चार्ज हमारे पास टोटल Q है, इसमें से मैं मान लेता हूं कि x अमाउंट ऑफ चार्ज मैंने इसको दे दिया है, तो इस यहाँ पे कितना चार्ज गया होगा Q माइनस एक्स के बराबर। इसका रेडियस स्मॉल r है, इसका रेडियस जो है कैपिटल R के बराबर है। तो मैं यहाँ पे चार्ज की डेंसिटीज को बराबर कर सकता हूँ, तो आपको मिलेगा यहाँ पे k x upon r square, sorry charge है यहाँ पे x upon four pi r square और यहाँ पे चार्ज है q माइनस एक्स, इसका एरिया सरफेस का कितना है four pi capital R square. तो फोर पाई आर, फोर पाई से फोर पाई कैंसिल आउट हो जाता है, आपको मिलता है x capital R square is equal to Q small r square minus x into small r square. तो x कॉमन ले लिया, r square plus capital R square यहाँ पे मिल जाता है is equal to Q R square आपको यहाँ मिल जाता है। तो x की वैल्यू आ जाती है Q R square upon R square plus capital R square. तो ये x की वैल्यू आपको पता चल जाती है। अब ये जो स्फीयर्स हैं ये कॉन्सेंट्रिक जो हैं, आपको क्वेश्चन में कहा गया है कि कॉन्सेंट्रिक स्फीयर हैं। अब कॉन्सेंट्रिक स्फीयर हैं तो कंडक्टिंग भी हैं, तो इनके चार्ज के ऊपर तो कोई असर नहीं पड़ने वाला है। ये x है, ये q माइनस एक्स है। हमें सेंटर पर पोटेंशियल पूछा गया है, तो बेटा मैं इसकी वजह से सेंटर पर पोटेंशियल लिख सकता हूँ, कितना आ जाएगा आपके पास के एक्स अपॉन आर, और इसकी वजह से सेंटर पर पोटेंशियल लिख सकता हूँ k into Q minus x upon capital R. तो ये हमारे पास पोटेंशियल एट सेंटर मिल जाता है। यहाँ पे x की वैल्यू और q माइनस एक्स की वैल्यू जो है आप यहाँ से पुट कर देंगे, आपका आंसर आ जाएगा। तो आपको दो इक्वेशन सॉल्व करनी है, एक ये वाली इक्वेशन और एक ये वाली इक्वेशन, दोनों इक्वेशन आपने सॉल्व कर दी, आपका काम जो है खत्म हो जाता है। अब एक बात यहाँ पे जरूर ध्यान रखें कि जो jee main है वो आपसे कॉन्सेप्ट तो टेस्ट कर ही रही है, बट उस कॉन्सेप्ट के साथ साथ, कॉन्सेप्ट के साथ साथ आपकी कैलकुलेशन और एक्यूरेसी जो है उसको भी टेस्ट करता है। बेसिकली एक्यूरेसी और कैलकुलेशन का टेस्ट ज़्यादा होता है rather than the concept test.
तो आप ये वीडियो यदि देख रहे हैं तो आप ये कैलकुलेशन जो है इसको फिनिश करिए, कैलकुलेशन जो है इसे फिनिश करिए और आंसर जो है, आंसर तक जो है आपको पहुंचना होगा अपने आप, ठीक है। यदि आप इस वीडियो को स्किप कर रहे हैं, सिर्फ यहीं तक छोड़ के अगला सवाल देख रहे हैं मेरे साथ साथ, तो ये वीडियो जो है फ़ायदा नहीं करने वाली है, बस ये बिंज वॉचिंग जो है आप कर रहे हैं। तो आप जो है अपने कॉपी पेन उठाइए और इन दोनों इक्वेशंस को सॉल्व कीजिए और ये जो है आंसर तक पहुंच जाइए, ठीक है। तब जो है इस वीडियो का जो पर्पज़ है वो सॉल्व होता है। आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। Find the force of interaction of two dipoles if the two dipoles moments are parallel to each other and placed at distance x apart. तो हमारे पास एक डायपोल है जिसका डायपोल मोमेंट P1 है, एक डायपोल जिसका डायपोल मोमेंट P2 है। इनके जो डायपोल मोमेंट्स हैं एक दूसरे के पैरेलल हैं, इनके बीच का डिस्टेंस x के बराबर है। तो आपसे फोर्स ऑफ इंटरेक्शन पूछा जा रहा है कि फोर्स ऑफ इंटरेक्शन कितना होगा। तो देखिए बेटा, ये जो डायपोल है, ये डायपोल एक इलेक्ट्रिक फील्ड डेवलप करता है। इस पॉइंट पे यदि इलेक्ट्रिक फील्ड की यदि बात करूं, इस पॉइंट पर यदि इलेक्ट्रिक फील्ड की बात करूं तो इलेक्ट्रिक फील्ड आपको मिलने वाला है पीछे की तरफ, और उस इलेक्ट्रिक फील्ड का फॉर्मूला होगा two K P one divided by X cube. ये इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर होने वाला है। अब थोड़ा सा यहां बढ़ेंगे तो इलेक्ट्रिक फील्ड की वैल्यू जो है वो थोड़ी सी चेंज होने वाली है। थोड़ी सी चेंज क्यों होने वाली है? बिकॉज ये डायपोल जो है ये छोटे छोटे डायपोल्स हैं, ये छोटे छोटे डायपोल्स हमें इनको मानना है। तो छोटे डायपोल्स हैं, इसका मतलब ये वाली डिस्टेंस भी छोटे होने वाली है, इसका मतलब थोड़ा सा वेरिएशन यहाँ पे इलेक्ट्रिक फील्ड में आएगा, और इधर से इधर जाएंगे तो यहाँ पे भी छोटा सा वेरिएशन इलेक्ट्रिक फील्ड में आने वाला है। तो जब एक नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में डायपोल रखा होता है, जब एक नॉन यूनिफॉर्म इलेक्ट्रिक फील्ड में डायपोल रखा होता है तो उसके ऊपर लगने वाला जो फोर्स है बेटा वो होता है हमारे पास P into D E by D X के बराबर। तो इस डायपोल का डायपोल मोमेंट और into D E by D X के बराबर फोर्स लगता है। तो बस यहाँ पे क्या करना है आपको, P2 dipole moment है और electric field K P one by X cube का डिफरेंशिएशन आपको करना है एक्स के रेस्पेक्ट में। तो आपको यहां से मिल जाता है magnitude of force is equal to K P one P two और यहां पर आपके पास three upon X raise to the power four. तो ये मैग्नीट्यूड ऑफ फोर्स आपको मिल जाता है three K P one P two upon X raise to the power four. Answer check कीजिए, X raise to the power four आना चाहिए, सब में X raise to power four है और ऊपर थ्री आना चाहिए। तो ये ए ऑप्शन जो है हमारा सही हो जाता है। ठीक बात। अब आगे चलते हैं अगले सवाल की तरफ। सवाल में हमें दिया है if an electron enters into space between the plates of parallel plate capacitor, यानी कि एक इलेक्ट्रॉन एंटर करता है स्पेस में between the parallel plate capacitor at angle alpha with the plates and leaves at an angle beta to the plates. यहां पे एक बात इंपॉर्टेंट बताई गई है कि जो एंगल आपको लेना है अल्फा और बीटा, वो प्लेट के साथ लेना है, प्लेट के साथ लेना है।
The ratio of its kinetic energy while entering the capacitor to that while leaving is equal to. तो हमें काइनेटिक एनर्जीज का रेशियो बताना है। सवाल एक बार देख लीजिए कि हमारे पास एक कैपेसिटर की प्लेट इस तरह है, दूसरे कैपेसिटर की प्लेट इस तरह है। इस कैपेसिटर की प्लेट्स के बीच में डेफिनेटली कोई ना कोई इलेक्ट्रिक फील्ड रहा होगा। इलेक्ट्रिक फील्ड जानते हैं या तो नीचे से ऊपर की तरफ होगा या ऊपर से नीचे की तरफ होगा। मैं मान लेता हूं ऐसे नीचे से ऊपर की तरफ जो है इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर एग्जिस्ट करता है। इलेक्ट्रिक फील्ड यहां पर नीचे से ऊपर की तरफ एग्जिस्ट करता है। एक इलेक्ट्रॉन इस बीच में से आकर एंटर होता है और प्लेट से एंगल बनाता है अल्फा। देखिए भाई, प्लेट से मतलब हॉरिजॉन्टल से जो एंगल बनाता है वो एंगल है अल्फा के बराबर। तो यहाँ पे मैं बना देता हूं कि इसका वेलोसिटी इनिशियली u मान लेता हूं और एंगल इसका प्लेट से अल्फा के बराबर है। तो बताइए इस इलेक्ट्रॉन के ऊपर क्या होगा, इलेक्ट्रॉन के पास क्या होगा, इलेक्ट्रॉन के साथ क्या होगा? इलेक्ट्रिक फील्ड ऊपर की डायरेक्शन में, इलेक्ट्रॉन क्योंकि निगेटिवली चार्ज पार्टिकल है तो इसके ऊपर फोर्स लगने वाला है E इंटू ई के बराबर। तो इसका जो मोशन है बेटा वो कुछ इस तरीके से होने वाला है और ये निकलते वक्त जो है हॉरिजॉन्टल से या कहें प्लेट से एंगल बनाता है बीटा के बराबर, और मैं मान लेता हूं इसकी वेलोसिटी जो है v के बराबर हो जाती है। पहले एंगल अल्फा बनाता है, फिर ये एंगल जो है बीटा बनाता है। तो हमें कैलकुलेट करना है basically half into mass of electron into u square divided by half of mass of electron into v square. ये रेशियो हमें फाइंड करना है, basically u square upon v square का रेशियो हमें फाइंड करना है। तो ये मैं बात जानता हूं कि ये जो कैपेसिटर के बीच में जो प्लेट, कैपेसिटर की जो प्लेट्स हैं उनकी वजह से इलेक्ट्रिक फील्ड इस डायरेक्शन में है, यानी कि जो फोर्स लगने वाला है वो इस डायरेक्शन में लगने वाला है, यानी कि इस वाली डायरेक्शन में कोई भी एक्सेलरेशन नहीं है, तो इस वाली डायरेक्शन में जो वेलोसिटी है वो कांस्टेंट रहने वाली है बिफोर एंड आफ्टर। तो वेलोसिटी का आप ये वाला कंपोनेंट जो है इलेक्ट्रिक फील्ड के परपेंडिकुलर वाला component which is u cos alpha, और इसका जो कंपोनेंट है हॉरिजॉन्टल वाला v cos beta, उसको आप बराबर कर दीजिए तो आपको यहां से मिलेगा u cos of alpha is equal to आपको मिलता है v of cos beta, v of cos beta. तो यहां से आप u की वैल्यू लिख सकते हैं। हमसे पूछा गया है entering to the while leaving, ठीक है, u square by v square. तो u की वैल्यू आप रख दीजिए v of cos beta by cos alpha, और ये वैल्यू जो है उठा के पटक दीजिए यहां पर, तो आपको यहां से मिल जाता है u square is equal to v square cos square beta by cos square alpha, और यहाँ पे v square तो ऑलरेडी है ही, v square से v square चला गया तो cos square beta by cos square alpha will be our answer. Answer cos square beta by cos square alpha, option number B, option number B, option number B, option number B, ठीक है।